Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ फिर से एक और नई रीडिंग। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है उस पर्सन की जिनसे आप डील कर रहे हैं या जो पर्सन 24 घंटे आपके दिमाग में चलते रहते हैं उस पर्सन की। तो ये चीज़ें आज हम टैरो से देख रहे हैं। याद आपको ये रखना होगा, रीडिंग जो भी होगी वो जनरल, कलेक्टिव और एक timeless reading होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होती है, gender specific नहीं होगा, यानी कि लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कि TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है इस पर्सन की। गाइस, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, रीडिंग पसंद आती है, कनेक्ट कर पाते हैं आप अपने आप को इस रीडिंग से, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके पास अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच सके। और जो लोग मेरे साथ चैनल पर पहले से ही जुड़े हुए हैं, लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड देना नहीं भूलिएगा उस यूनिवर्स को, उस डिवाइन को जिनसे आप इस रीडिंग के दौरान अपने आप को कनेक्ट करना चाह रहे हैं। चलिए देख रहे हैं TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है इस पर्सन की। अभी तक जो मेजरली एनर्जीज आई हैं वो है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि। नंबर 2 आप में से काफ़ी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट दिख रहा है, यानी कि फरवरी मंथ एज एन इनका बर्थ मंथ, आपका बर्थ मंथ, आप लोग मिले थे, आप लोग बिछड़े थे, तो इस तरह से आपको ये नंबर या ये मंथ लेकर चलने हैं। ज़बरदस्ती कोई नंबर कोई मंथ अपने आप से रिलेट नहीं कराना है। काफ़ी लोगों को पॉसिबिलिटी है यहाँ पर ट्रिपल टू नंबर भी दिखाई देता हो, उसकी अलग एनर्जी यहाँ पर है। कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि and Gemini, Libra and Aquarius, Mithun, Tula and कुंभ राशि। तो ओवरऑल सभी एनर्जीज यहाँ पर आ गई हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है व्यूअर्स के पर्सन की। TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है व्यूअर्स के पर्सन की, यूनिवर्स गाइड कीजिए। तो सबसे पहले है victory and success, choose wisely, love begins, patience and planning. TRUE DEEPEST FEELINGS क्या है इस पर्सन की, यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए। Intuition. Bottom of the deck है अथॉरिटी।
देखिए, सबसे पहले इस पर्सन के बारे में थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं कि ये किस किस्म के इंसान हैं, किस तरह की इनकी नेचर है। जैसे मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप जिस पर्सन के लिए रीडिंग देख रहे हैं ना, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, अपने आप को बहुत ओवर स्मार्ट समझते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि बहुत मैच्योर हैं, जो भी डिसीज़न लेते हैं बहुत स्मार्टनेस दिखाकर ये लेते हैं और इनके लिए हुए जो भी फैसले होते हैं वो कहीं ना कहीं सही होते हैं। और उसकी वजह ये है क्योंकि ये बहुत स्मार्ट हैं, मैच्योर हैं, चीज़ों को समझ जाते हैं, बिना प्लानिंग करे कोई भी डिसीज़न नहीं लेते हैं, बिना उसे वक्त दिए कोई भी डिसीज़न नहीं लेते हैं, बहुत फूक फूक कर कदम रखकर अल्टीमेटली किसी एक निर्णय पर पहुंचते हैं जो इन्हें सही रास्ते पर लेकर जाता है, जो इन्हें अल्टीमेटली सफलता ही देता है, देर से सही पर देता ज़रूर है। तो मुझे कुछ इस किस्म के इंसान ये दिख रहे हैं, यानी कि कह सकते हो बहुत ओवर कॉन्फिडेंस है इनके अंदर, या कह सकते हो ओवर स्मार्टनेस मुझे ज़्यादा दिख रही है इस पर्सन के अंदर। एनीवेज, हमारा सवाल है कि इनके दिल में अब डीप इनसाइड क्या चल रहा है। मुझे बेसिकली ये दिख रहा है कि इस पर्सन ने ना अपनी इसी ओवर स्मार्टनेस की वजह से कहीं ना कहीं अपने पंखों को, अपनी फ्रीडम को, अपनी आज़ादी को इन्होंने कहीं ना कहीं खुद ही स्टक कर रखा है। ये एनर्जीज दिख रही है, यानी कि इस पर्सन ने कोई ऐसा डिसीज़न लिया पास्ट में जो इन्हें इस एनर्जी में, एक स्टक एनर्जी में लेकर आया है, जिसके बारे में अब ये जब जब सोचते हैं तब तब इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि इन्होंने गलत डिसीज़न ले लिया। इस बार जो भी इनका डिसीज़न था वो इन्हें सही रास्ते पर ले जाने की बजाय इन्हें स्ट्रेस की तरफ लेकर गया है, सफलता की तरफ ले जाने की बजाय इन्हें कहीं ना कहीं कंफ्यूजन की तरफ लेकर गया है। इनका डीप इनसाइड ऐसा सोचना है, यानी कि ये पर्सन इंट्यूशनली कहीं ना कहीं इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि इस बार इन्होंने जो भी प्लानिंग्स करी, जो भी अपनी मैच्योरिटी दिखाकर डिसीज़न लिया, वो इन्हें सही रास्ते पर नहीं लेकर लेकर गया, बल्कि इन्हें वो कन्फ्यूज़न की तरफ, स्ट्रेस की तरफ या फिर स्टकनेस एनर्जी की तरफ लेकर गया है। तो डीप इनसाइड इस वक्त में ये पर्सन कुछ ऐसा सोचते हुए मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि जिस तरफ ये गए हैं वहाँ पर इनके लाइफ में किसी भी तरह की प्यार की शुरुआत नहीं हो पा रही है, या जितना ये प्यार चाहते हैं, डिज़र्व करते हैं, वो सब चीज़ें इन्हें नहीं मिल पा रहा, जिस रीज़न की वजह से ये पर्सन अपने लिए हुए फैसले के मामले में ये स्ट्रेस ले रहे हैं। तो वो एनर्जीज मुझे दिख रही है। काफ़ी लोगों के लिए यहाँ पर नंबर सेवन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि जुलाई मंथ जो आपसे इस पर्सन के माध्यम से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वे में जुड़ा हुआ है, ठीक है।
चलिए और देखते हैं क्या है इस पर्सन की truly deepest feelings. Universe guide कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन की TRUE DEEPEST FEELINGS क्या हैं। टू ऑफ वॉन्ड्स। तो डेफिनेटली देखो यहाँ पर ये चीज़ें पूरी तरह से श्योर है कि आपके पर्सन ने पास्ट में एक डिसीज़न लिया, बहुत सोच समझ कर, बहुत स्मार्टनेस दिखाकर इन्होंने एक डिसीज़न लिया। इनके पास दो चॉइसेस थी जिनमें से एक चॉइस की तरफ ये बढ़े, ये सोच के साथ कि ये जो भी डिसीज़न ले रहे हैं वो बहुत मैच्योरिटी से ले रहे हैं और इस डिसीज़न के साथ बढ़ने पर इनकी लाइफ में सक्सेस ही सक्सेस मिलेगी। लेकिन जब आपके पर्सन इस डिसीज़न के साथ, इस फैसले के साथ आगे बढ़े, तब इन्हें उस डिसीज़न के मामले में जो भी रिज़ल्ट मिला, जो भी इनकी प्लानिंग्स का इन्हें रिज़ल्ट मिला, वो इन्हें कहीं ना कहीं स्टकनेस की तरफ लेकर गया, ऐसा इन्हें फील होता है डीप इनसाइड। हालाँकि ये इस चीज़ को लेकर किसी को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं क्योंकि डिसीज़न लेने वाले ये खुद थे, स्मार्टनेस दिखाने वाले ये खुद थे, मैच्योरिटी दिखाने वाले ये खुद थे, या फिर बहुत स्मार्ट दिखाकर बहुत समझदारी से डिसीज़न लेने वाले ये खुद थे। इसी रीज़न की वजह से ये किसी से एक्सप्रेस तो नहीं कर रहे हैं कि हाँ ये अब अपने ही लिए हुए डिसीज़न पर या अपने आप से चलने वाले डिसीज़न पर अब इन्हें दुख होता है, इन्हें कहीं ना कहीं ये फील होता है कि शायद इनसे गलत डिसीज़न ले लिया गया है। तो ऐसा इनकी एनर्जीज मुझे दिख रही है ट्रूली डीप इनसाइड। ठीक है, स्ट्रेस के मामले में क्या है इस पर्सन की true deep feelings, universe guide कीजिए। एट ऑफ सोर्ड्स। तो बेसिकली अब आपके पर्सन अपने आप को डेफिनेटली स्टक फील करते हैं, इन्हें ऐसा फील होता है, वही एनर्जी अगेन आई है जो मैंने आपको बताया कि इन्हें ये लगता है कि अब ये यहाँ से निकल ही नहीं सकते, अब इनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, कोई चॉइसेस ही नहीं है। जैसे पहले कभी इनके पास बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारे डे ड्रीमिंग्स हुआ करते थे जिस पर ये कभी बहुत कूदा करते थे, लेकिन अब इन्हें खुद से ऐसा फील हो रहा है कि वो जो भी मेरे पास चॉइसेस थी, जो भी ऑप्शंस थे, वो जस्ट मेरी एक इमेजिनेशन थी, उसके अलग कुछ नहीं था। और ऑब्वियसली इमेजिनेशंस के पीछे भागने पर आपको कुछ नहीं मिलता, आप बार-बार उसी चीज़ के चारों तरफ भागते रहते हो और अपने आप को स्टक करते रहते हो और खाम खामे स्ट्रेस लेते रहते हो। तो वो इनका ट्रूली डीप इनसाइड फील करना है कि अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है जिसके बलबूते पे मैं कूदूँ या जिसके बलबूते पर मैं अपनी लाइफ को वापस से सही कर सकूँ। तो वो इनके मन में काफ़ी चलता है। फाइव ऑफ कप्स। बेसिकली अब आपके पर्सन को डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ों का अफसोस होता है। वो बात और है कि ये इन चीज़ों को इंट्यूशनली ही दबाकर बैठे हैं, लेकिन इन्हें ये अफसोस ज़रूर होता है कि इन्होंने आपके साथ रिश्ते में नई शुरुआत क्यों नहीं करी। अगर नई शुरुआत हो गई थी तो शुरुआत को इन्होंने वहीं पर स्टॉप क्यों कर दिया, उसे बनाए क्यों नहीं रखा। यानी कि इस पर्सन को इतना तो समझ में आ गया है, डीप इनसाइड कि आपके साथ अच्छा फ्यूचर हो सकता था, आपके साथ एक ऐसा बेहतर फ्यूचर हो सकता था जो हर कोई सिर्फ कल्पना ही करता रह जाता है, लेकिन इन्हें वो चीज़ें मिली थी उस यूनिवर्स के थ्रू, उस डिवाइन के थ्रू, लेकिन इन्होंने उसे कहीं ना कहीं अपनी ओवर स्मार्टनेस की वजह से खो दिया। तो वो चीज़ें इन्हें इंट्यूशनली फील होती हैं, वो चीज़ें इन्हें इंट्यूशनली परेशान करती हैं, ये एनर्जीज़ है, ठीक है। यादें इन्हें आपकी परेशान करती हैं इंट्यूशनली कि इन्होंने अपनी लाइफ में ना प्यार को आते आते खो दिया है, तो वो डीप इनसाइड इनकी अब फीलिंग्स हैं। Moment to moment and patience and planning के मामले में क्या है अब इस पर्सन की true deepest feelings, universe guide कीजिए, बताइए। थ्री ऑफ सोर्ड्स। मुझे कहीं ना कहीं ये पॉसिबिलिटी दिख रही है कि आपके पर्सन जब एक डिसीज़न ले रहे थे तो उस वक्त में ये जो दूसरा ऑप्शन था इनके पास वो थर्ड पार्टी था, तो हो सकता है उनके पास जाने के बाद ही इन्हें समझ में आया हो कौन दूध है कौन पानी है, या कौन अपना है कौन पराया है, जिस रीज़न की वजह से इन्हें अपनी ही प्लानिंग्स पर, अपने ही लिए हुए डिसीज़न पर डीप इनसाइड बहुत मलाल होता है, या इन्हें ऐसा फील हो रहा है डीप इनसाइड की बहुत फूक फूक कर कदम रखने के बावजूद भी, सारी प्लानिंग्स करने के बावजूद भी जो भी हर्ट हुए हैं वो यही हुए हैं, जो भी डिप्रेशन की तरफ गए हैं वो यही गए हैं, तो ऐसा इनके साथ हो रहा है। यानी कि देखो ये बात पूरी तरह से श्योर है कि इस पर्सन ने ना प्लानिंग कर कर, बहुत पीएचडी कर कर, पूरा फ़ायदा नुकसान देखकर एक डिसीज़न लिया आपसे दूर जाने का, चाहे फिर ये डिसीज़न जो भी था वो किसी और के कहने पर लिया हो या अपनी ही ओवर स्मार्टनेस की वजह से लिया हो, लेकिन दोनों ही सूरतों में अब इस पर्सन को अपने लिए हुए डिसीज़न पर परेशानी तो हो रही है। अब उसी चीज़ को लेकर रो रहे हैं, माथा पीट रहे हैं, वो एनर्जीज यहाँ पर डेफिनेटली है। Two of swords and intuitions के मामले में इस पर्सन की TRUE DEEPEST FEELINGS क्या हैं, गाइड कीजिए। डेविल। तो बेसिकली मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके पर्सन जितना ज़्यादा इन चीज़ों को रियलाइज़ कर रहे हैं उतना ज़्यादा इन चीज़ों को अपने गुस्से के पीछे, अपनी शर्तों के पीछे, जो भी इन्होंने आपके साथ अपने, आपके सामने अपनी टर्म्स और कंडीशंस रखी हो, किसी और की टर्म्स और कंडीशंस हो, या आपकी जो भी गलतियाँ खामियाँ निकाली हो, उनके पीछे ये हाइड कर रहे हैं। जैसे कि एक होता है ना कि उस वक्त में इन्होंने आपसे दूर जाने का डिसीज़न इसीलिए लिया कि भाई ये गलती थी, वो खामी थी, ये डिफरेंसेस थे, तो ये पर्सन कहीं ना कहीं उस चीज़ को ज़्यादा तवज्जो देने की कोशिश कर रहे हैं। हालाँकि इनकी खुद की इंट्यूशन इन्हें ऐसा करने नहीं दे रही, इनकी इंट्यूशन इन्हें इसी मामले में कंफ्यूज कर रही है with this two of swords card. तो इस वक्त में ये पर्सन डीप इनसाइड ना जगल कर रहे हैं, या फिर आप ये कह सकते हो तो सिचुएशन में लॉजिक और इमोशंस के बीच में फंसे हुए हैं, जिसमें लॉजिक ये कह रहा है कि भाई इसलिए इन्होंने जाने का डिसीज़न लिया, और जिसमें दिल इनका ये कह रहा है, अंतरात्मा इनकी कह रही है कि नहीं, तुमने जो भी हो जैसे भी हो गलत डिसीज़न तो ले लिया, जिस डिसीज़न को लेकर तुम ज़िंदगी भर अब पछताने वाले हो, वो एनर्जीज़ यहाँ पर है। यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि इस पर्सन ने ना पैसों की वजह से, कैरियर की वजह से, स्टेबिलिटी की वजह से आपके साथ जो भी आपका रिश्ता था वो तोड़ा, उससे दूर जाने का इन्होंने डिसीज़न लिया, लेकिन इस डिसीज़न पर जाकर भी ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ स्टक हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ ये भी पिंजरे में बंद हुए हैं, एक ऐसा पिंजरा जिसमें सोना है, पैसा है, यानी कि गोल्ड है, मनी है, सब है, लेकिन प्यार, इमोशंस, फीलिंग्स, एक सुकून, एक सपोर्ट, वो सब नहीं है। तो ये डीप इनसाइड फील कर रहे हैं ऐसा, ठीक है। तो बेसिकली मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये पर्सन ना जैसे आपसे दूर तो चले गए, दूर जाने का इन्होंने डिसीज़न तो ले लिया, लेकिन इन्हें अपने उसी डिसीज़न पर बहुत रिग्रेट हो रहा है और इनका प्यार ना दूर जाने के बाद आपके लिए बढ़ रहा है। चलिए अब इस पर्सन के मैसेजेस और देखते हैं कि अभी आपसे और क्या कहना चाहते हैं। गाइड कीजिए, बताइए यूनिवर्स व्यूअर्स के पर्सन अब क्या कहना चाहते हैं व्यूअर्स से, गाइड कीजिए, बताइए। Sometimes I wish I never met you. तो ये अब आपसे ये कहना चाहते हैं कि अब इनके साथ ही हो रहा है क्योंकि ये कंपैरिजन कर रहे हैं अपने लॉजिक्स और अपने इमोशंस के बीच में जगल कर रहे हैं। तो ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि कभी-कभी अब तो मुझे ऐसा फील होता है कि शायद मैं तुमसे कभी मिलता ही नहीं या मिलती ही नहीं, और उसकी वजह आप समझ ही गए होंगे क्योंकि अब ये कंपेयर कर रहे हैं ना, तो इन्हें समझ में आ रहा है कि आप क्या थे, आपका प्यार क्या था, आपका सपोर्ट क्या था और दूसरी तरफ इन्हें क्या मिल रहा है, हार्ट ब्रेक या फिर लॉसेस। तो इसीलिए आपसे ये कहना चाहते हैं प्लीज़ डोंट मूव ऑन। तो ये आपसे अब ये कहना चाह रहे हैं कि अब जब तुम मेरी लाइफ में आए ही हो तो प्लीज़ मुझसे दूर मत जाओ, मुझसे मूव ऑन मत करो। गाइड कीजिए, बताइए universe. I need your time and commitment. तो अब ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि मुझे ज़रूरत है तुम्हारे वक्त की, तुम्हारे कमिटमेंट की, तुम्हारे साथ की। तो ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं अब। I want to prove my love to you through actions. तो ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि मैं एक ना एक दिन जो भी आ, मेरा प्यार है तुम्हारे लिए, उसके लिए मैं तुम्हें प्रूव करके दिखाऊंगा या दिखाऊंगी अपने एक्शंस के थ्रू। तो ये आपसे ये भी कहना चाह रहे हैं। डोंट बी सो इनसिक्योर. तो आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि बस अब तुम इनसिक्योरिटी फील मत करो कि मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगा या आऊँगा उस विषय में। आई स्टॉक यू, मैं तुम्हें सिर्फ स्टॉक कर रहा हूँ, ये आपसे ये कहना चाहते हैं। यानी कि इन्हें देखो ये तो समझ में आ गया अल्टीमेटली डीप इनसाइड कि गलत निर्णय तो इन्होंने ले लिया, गलत तो डिसीज़न ले लिया इन्होंने, जो जिसके लिए अगर इन्होंने अब एक्शन नहीं लिया ना तो ये ज़िंदगी भर इस चीज़ के लिए पछताते रहेंगे। तो वो इनके मन में डीप इनसाइड चलता रहता है, ठीक है।
चलिए ये देख लेते हैं कि अगर इनके मन में इतनी ही चीज़ें चल रही हैं तो क्या ये इसके लिए कोई एक्शंस लेंगे या नहीं। सिर्फ तीन कार्ड्स निकाल कर देखेंगे, ठीक है, उसी से आइडिया हो जाएगा। द वर्ल्ड, क्या व्यूअर्स के पर्सन कोई एक्शन लेंगे? गाइड कीजिए, बताइए। द हाई प्रीस्ट, व्यूअर्स के पर्सन आप क्या कोई एक्शन लेंगे या नहीं? यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। टेन ऑफ कप्स। तो देखो यहाँ पर तीनों कार्ड्स के थ्रू पॉसिबिलिटी दिख रही है कि जी हाँ, ये आपकी तरफ एक्शंस ले सकते हैं अपनी फैमिली में आने के लिए। अगर आप मैरिड हो या आप फैमिली में आना चाह रहे थे तो इन सब सूरतों में काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी दिख रही है कि ये पर्सन आपकी तरफ एक्शंस ले सकते हैं। ज्योग्राफिकली अगर आप लोगों के बीच में दूरियां हैं तो ये इन दूरियों को ख़त्म करेंगे और आपकी तरफ एकदम सीक्रेटिवली एनर्जीज़ में आते हुए ये पर्सन दिख रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी मुझे इस पर्सन की आपकी तरफ एक्शंस लेने की दिख रही है, अपने आप को साबित करने के लिए। तो ये अब आपको साबित करना चाहते हैं कि आपसे प्यार करते हैं और डेफिनेटली आपकी तरफ अब बढ़ना चाहते हैं। देखो ये भी आया है सिक्स ऑफ कप्स, पास्ट का पर्सन अनएक्सपेक्टेडली आपकी तरफ बढ़ता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है with this the star card. Compromise करने के लिए, रीयूनियन करने के लिए ये एनर्जीज बहुत ज़्यादा दिख रही है। And bottom of the deck भी है एस ऑफ सोर्ड्स, यानी कि इस पर्सन का आपकी तरफ कोई कम्युनिकेशन बहुत जल्द आता हुआ यहाँ पर दिख रहा है। बेसिकली मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि इस पर्सन का कॉल, टेक्स्ट या मैसेज ना आपकी तरफ एक दिन से लेकर 21 दिन के भीतर भीतर आ सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी दिख रही है। वन डे से लेकर 21 डेज़ के भीतर भीतर काफ़ी लोगों के पर्सन आपकी तरफ अपना जेस्चर देने वाले हैं, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत है, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा सीक्रेटिवली ये बोलेंगे, ओपनली नहीं बोलेंगे कि इन्होंने क्या गलती खा ली या इनसे क्या गलती हो गई, उस चीज़ को कन्फ्रंट आपके सामने नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, इनकी तरफ से आपकी तरफ एक कम्युनिकेशन आता हुआ मुझे काफ़ी हद तक दिख रहा है, ठीक है, एक से लेकर 21 डेज़ के बीच बीच में। तो ये थी मेरी रीडिंग कि क्या है आपके पर्सन की TRUE DEEPEST FEELINGS आपको लेकर। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो, इस रीडिंग के माध्यम से किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो, आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाए हो। अगर रीडिंग पसंद आती है, किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों के लिए इसी तरह से मैं नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.